तो guys we are on the nineteenth episode of Master Stock Market in ninety days। मतलब यार इतनी इजी लैंग्वेज में और इतने सिंपल एपिसोड्स में आपको स्टॉक मार्केट की नॉलेज मेरे हिसाब से शायद यूट्यूब पे कहीं भी किसी चैनल पे अवेलेबल नहीं होगी। और अगर आप एपिसोड बाय एपिसोड इसको देख लो तो आपकी स्टॉक मार्केट की जर्नी भाई बिल्कुल सिंपल हो जाने वाली है। अब हम तो एडवांस टॉपिक पे आ चुके हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे। लास्ट एपिसोड में मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था फ्यूचर ऑप्शंस का, एक बहुत ही सिंपल आपको एग्जाम्पल से मैंने बताया था कि यार फ्यूचर ऑप्शंस क्या होता है, और मेरे हिसाब से वो चीज आपको समझ में आ गई होगी कि फ्यूचर ऑप्शन जनरली तब करते हैं अगर आपको स्टॉक मार्केट में बिजनेस करना है। अब और ज्यादा बेसिक्स जानना है आपको फ्यूचर एंड ऑप्शंस के, तो उसके लिए पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पे, जिसमें पूरा फ्यूचर एंड ऑप्शंस क्या फ्यूचर एंड ऑप्शंस क्या क्या होता है उसके बारे में भी एक्सप्लेन किया है, कैसे उसमें ऑर्डर्स प्लेस कर सकते हैं वो भी सब बताया, और कॉल पुट ये सब सब क्या होता है पूरी की पूरी प्लेलिस्ट वो जाके आप देख सकते हो। मैंने कहा था इस प्लेलिस्ट में थोड़ा सा एडवांस चीजें रहने वाली हैं। पहले भी कोई ना कोई वीडियो में आपको मैं उन प्लेलिस्ट के बारे में बताता हूँ ताकि आप वहां से बेसिक नॉलेज ले लो। और भाई बार बार बोलता हूँ, जो भी फर्स्ट टाइम आया है इस वीडियो पे तो भाई अटेंडेंस मार्क कर देना, और जो पहले से देख रहे हो तो अटेंडेंस मार्क कर ही देंगे। यहाँ से देखना यहाँ से देख लो, वरना पूरी प्लेलिस्ट भी जाके वॉच कर सकते हो वीडियो बाय वीडियो। आपकी स्टॉक मार्केट की जो जर्नी है वो बहुत सिंपल हो जाएगी इससे। तो इस वीडियो में मैं कुछ दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपको बताऊंगा जो बहुत ज्यादा यूज होते हैं जब भी आप फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करने लगते हो, और मैक्सिमम लोगों को ये चीजें समझ में नहीं आती। आप न्यूज चैनल देखते होगे टीवी पे, उस पर भी ये वर्ड्स बार बार यूज होते होंगे, बट आपको एक्चुअल में इनका मीनिंग नहीं पता। तो जो दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, first one is open interest and second one is volume. इसको मैं बहुत सिंपल वर्ड्स में आपके लिए कर देता हूँ कि एक्चुअल में ये होता क्या है। तो आप सोचो कोई शेयर बाय करना चाहते हो अगर स्टॉक मार्केट में, और अभी वो शेयर मान लो पाँच सौ के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, कोई भी एक्स वाई जेड शेयर हो सकता है। अब आपने एक ऑर्डर प्लेस कर दिया फोर नाइंटी एट रुपीज के प्राइस पे, और किसी ने सेल ऑर्डर प्लेस कर दिया फाइव हंड्रेड टू रुपीज के प्राइस पे। बट करंटली अभी तो मार्केट में जो ट्रेडेड प्राइस चल रहा है वो फाइव हंड्रेड रुपीज का है। अगर इन ऑर्डर को मैच करना है या तो प्राइस को ऊपर जाना पड़ेगा तो सेल ऑर्डर मैच हो पाएगा, अदरवाइज अगर प्राइस नीचे आएगा तो वो बाय ऑर्डर मैच हो पाएगा। तो जब तक ऑर्डर मैच नहीं होते तब तक बहुत सारे different different orders market में पड़े रहते हैं, उनको बोलते हैं ओपन ऑर्डर्स या फिर Open interest create करना। अब फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जनरली क्या होता है, फ्यूचर्स में आपको बड़ी क्वांटिटी में शेयर्स मिलते हैं, क्योंकि हमेशा लॉट में ही आपको बाय करना पड़ेगा, तो वहां पे छोटे छोटे प्राइस की भी बहुत वैल्यू होती है। मतलब आप कोई कॉन्ट्रैक्ट बाय कर रहे हो जो फाइव थाउजेंड शेयर्स का है, और अगर आप एक दो रुपए भी ऊपर प्राइस पे बाय कर लेते हो तो आपको फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड का रिस्क हो सकता है। मतलब प्राइस एकदम फ्लक्चुएट करके ऊपर नीचे आ गया तो आपका जो पी एन एल है वो बहुत तेजी से फ्लक्चुएट हो सकता है। तो वहां पे जो लोग ट्रेड करते हैं वो बहुत सोच समझ के डिसीजन लेते हैं, तो वो एक्चुअल में अपने ऑर्डर्स प्लेस करके रखते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस पे। जब भी ऑर्डर्स प्लेस्ड है डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस पे, उसको बोलते हैं ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होना। मतलब कि ओपन ऑर्डर्स क्रिएट हो रहे हैं ना, मतलब हो सकता है कोई नीचे की वैल्यू में बाय ऑर्डर प्लेस है और कोई ऊपर वैल्यू में सेल ऑर्डर प्लेस है, तो एक बाय ऑर्डर और एक sell order creates an open interest of one. तो ऐसे ऐसे डिफरेंट बाय और डिफरेंट सेल ऑर्डर्स प्लेस होंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स पे। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे कुछ ओपन इंटरेस्ट हो सकता है, फिफ्टीन मिनट्स का कुछ हो सकता है, वन आवर का कुछ हो सकता है, डेली टाइम फ्रेम पे कुछ हो सकता है। तो depending upon different different candlestick जो भी मैंने आपको समझाया, डिफरेंट ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होते हैं मार्केट। अब सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है that is volume. तो जो भी ऑर्डर्स मैच हो जाते हैं वो वॉल्यूम में ऐड होते रहते हैं। मतलब कि कोई भी बाय सेल ऑर्डर प्लेस किए, जैसे मान लो कोई स्टॉक फाइव हंड्रेड पे है, five hundred, four ninety nine point five, four ninety eight, four ninety seven, ऐसे करके डिफरेंट प्राइसेस पे बाय ऑर्डर्स लगे हुए हैं। और हो सकता है five hundred, five hundred point five zero, five hundred one, five hundred two पे सेल ऑर्डर्स प्लेस किए हुए हैं। तो जैसे जैसे वो ऑर्डर्स मैच करते जाएंगे कि किसी को लग रहा है, बायर को लग रहा है कि मैं फटाफट खरीद लूं, ये प्राइस ऊपर जाने वाला है, तो वो अपना ऑर्डर ऊपर करके प्लेस कर देता है, वैसे ही सेल ऑर्डर के साथ वो मैच हो जाता है। तो ऐसे जब भी ऑर्डर की मैचिंग होती है वो एक वॉल्यूम में काउंट हो जाता है। तो ऐसे हो सकता है शायद पांच मिनट में डिफरेंट Open Interest क्रिएट हुआ, उसमें जो भी ऑर्डर्स मैच हो गए वो वॉल्यूम में ऐड हो गए। सिमिलरली फिर नेक्स्ट फाइव मिनट्स में Open Interest क्रिएट हुआ और जो भी ऑर्डर्स मैच किए वो वॉल्यूम में कन्वर्ट हो गए। हो सकता है कभी किसी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में बहुत बड़ा Open Interest क्रिएट हो गया हो, लेकिन शायद वो वॉल्यूम में कन्वर्ट ना हो। हो सकता है प्राइस को फेक ऊपर ले जाने के लिए Open Interest क्रिएट कर दिया जाए, लेकिन अगर वो वॉल्यूम में नहीं दिख रहा, that means वहां पे कुछ प्रॉब्लम प्रॉब्लम शायद चल रही है। बाकी ये सब चीजें होती है, आपको इस पहले ये दोनों वर्ड समझने पड़ेंगे कि Open Interest क्या है और वॉल्यूम क्या है। I hope सबको समझ में आ गया होगा। Open Interest का मतलब है जो ओपन ऑर्डर्स होते हैं जो भी एग्जीक्यूट नहीं हुए लेकिन पड़े हुए, और वॉल्यूम में वो ऑर्डर्स कन्वर्ट होते हैं जिसकी ऑर्डर मैचिंग हो चुकी है। तो यही चीज है, Open Interest और वॉल्यूम देख के ही हम अपने ट्रेड्स वगैरह प्लान कर सकते हैं फ्यूचर्स में। जनरली Open Interest और वॉल्यूम फ्यूचर्स में काम आता है और जनरली ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट में Open Interest काम आता है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट स्ट्राइक्स पे different different open interest create होता है। वो सारी चीजें फ्यूचर में सीखेंगे, बट पहले ये चीजें दोनों वर्ड्स तो समझ में आ जाए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा फ्यूचर्स में चार मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है जो कि Open Interest पे ही डिपेंड करती है। अब वो भी वर्ड्स आपने बहुत बार सुने होंगे, चार वर्ड्स होते हैं। First one is long built up, second one is short built up, third one is long unwinding, fourth one is short covering. अब ये सारी चीजें आपने सुनी होंगी, लेकिन एक्चुअल में समझ में तो नहीं आता कि यार ये चारों वर्ड्स क्या है, बड़े डिफिकल्ट डिफिकल्ट लगते हैं। तो वन बाय वन इनको समझेंगे। मैं बहुत सिंपल करके सब चीजें आपको समझा देता हूँ, अभी तक भी समझाया, आगे भी समझाता रहूंगा भाई। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट जो कंडीशन है that is long built up. Long built up का मतलब क्या होता है कि मार्केट में किसी स्टॉक को बाय करने वाले लोग ज्यादा है। मतलब कभी आपको दिखे कि किसी स्टॉक का प्राइस भी ऊपर जा रहा है और Open Interest भी बढ़ रहा है, प्राइस भी इंक्रीज करे, Open Interest भी इंक्रीज करे at the same time, that means वहां पे लॉन्ग बिल्टअप हो रहा है, मतलब लोग उस स्टॉक को खरीदना चाहते हैं। और फ्यूचर्स में हम देखेंगे तो जब कैश मार्केट में वो स्टॉक खरीदा जा रहा होगा तो फ्यूचर में भी लॉन्ग बिल्टअप होने लग जाएगा। और आप भी अगर इस कंडीशन को देख के आपको लगता है कि यार यहाँ से स्टॉक ऊपर जा सकता है, तो आप भी अपने लॉन्ग्स क्रिएट कर सकते हो। तो first important condition, open interest rises, price भी इंक्रीज करेगा, Open Interest भी इंक्रीज करेगा, तो मतलब कि long built up. Second important condition is short built up. अब शॉर्ट बिल्टअप क्या होता है यहाँ पे, मतलब कि मार्केट में अगर करेक्शन आ रहा है या मार्केट नीचे गिर रहा है, उस टाइम पे अगर प्राइस डिक्रीज कर रहा है एंड Open Interest इंक्रीज कर रहा है, प्राइस के गिरते हुए Open Interest इंक्रीज करना मतलब कि लोग अपनी शॉर्ट पोजीशंस क्रिएट कर रहे हैं वहां पे, मतलब कि वहां पे एक शॉर्ट बिल्टअप हो रहा है, मतलब उनको एंटिसिपेशन है कि स्टॉक का प्राइस और नीचे जा सकता है। प्राइस नीचे गिरता रहे, Open Interest बढ़ता रहे, तो मतलब कि शॉर्ट बिल्टअप हो रहा है, और शॉर्ट बिल्टअप की कंडीशन में उनको एंटिसिपेशन होता है कि मार्केट में प्राइस और नीचे जा सकता है। तो ये सेकंड इंपॉर्टेंट कंडीशन होगी। शॉर्ट बिल्टअप मतलब कि मार्केट में सेलिंग ज्यादा हो रही है, Open Interest ज्यादा हो रहा है और प्राइस गिर रहा है। Third important condition is long unwinding. Long unwinding क्या होता है कि मार्केट में कोई किसी ने कोई स्टॉक बाय किया या किसी ने कोई फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में स्टॉक बाय किया लोअर प्राइस पे, अब वो प्राइस ऊपर चला गया, अब उसको लग रहा है कि यार इस मेरा प्रॉफिट का काम हो गया, अब मार्केट में अब और ऊपर जाने की जगह नहीं रहेगी, तो वो लॉन्ग्स को अनवाइंड करता है, मतलब जो उसने लॉन्ग किसी लोअर लेवल पे क्रिएट किए होंगे वो उन लॉन्ग्स को अनवाइंड कर रहा है, मतलब कि क्लोज कर रहा है। मतलब शायद उसने कोई पांच सौ रुपए पे स्टॉक बाय किया, वो फाइव फिफ्टी तक पहुंच गया, उसको लगता है वो और ऊपर नहीं जा सकता, तो फाइव फिफ्टी पे वो अपने लॉन्ग्स को अनवाइंड करेगा, मतलब कवर करेगा। एंड सेकंड ये भी हो सकता है कि कभी कोई लोगों को लगता है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है लेकिन स्टॉक वहां से नीचे ही चला जाता है, तो जैसे ही कोई छोटा मोटा अगर वो रिवर्सल लेता है तो लोग अपने लॉन्ग्स को अनवाइंड करते हैं। जो भी फंस गए होते हैं लॉन्ग क्रिएट करके वो मार्केट नीचे चला गया, तो अगर रिवर्सल पे वो लॉन्ग अनवाइंड हो रहे हैं, that means आपको ये समझना है कि स्टॉक और नीचे जा सकता है। तो ये चीज समझनी पड़ेगी जब ये चार्ट पे और आप ये सारी चीजें देखोगे तो आपको बहुत हद तक ये सारी चीजें समझ में आएंगी। तो लॉन्ग अनवाइंडिंग कंडीशन कैसे समझ में आएगी? जब भी मार्केट में प्राइस नीचे गिर रहा है और ओ आई भी डिक्रीज कर रहा है, that means लोग अपने क्या कर रहे हैं, अपने लॉन्ग्स जो पहले क्रिएट किए थे, जो भी उन्होंने अपसाइड में ट्रेड प्लेस किए होते, शायद वो उनको क्लोज कर रहे हैं, इसलिए ओ आई भी डिक्रीज कर रहा है और प्राइस भी डिक्रीज कर रहा है। मैं जनरली ऑप्स्ट्रा एक टूल बताता हूँ, बहुत बार पहले भी डिस्कस किया, उस पर जाके आप ये फ्यूचर Open Interest सारा कुछ चेकआउट कर सकते हो। उसमें सब चीजें फ्री में डेटा अवेलेबल है, अगर वहां जाके चेक करोगे तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आएंगी और बहुत अच्छे कलरफुल बार्स वगैरह बनाए हुए हैं वहां पे, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कहाँ शॉर्ट कवरिंग हो रही है, कहाँ लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है, कहाँ लॉन्ग बिल्टअप हो रहा है, ये सारी चीजें होती है। तो ये आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हो। मैं ट्राई करूंगा किसी ना किसी वीडियो में आपको एक डेमो भी दे दूंगा। नेक्स्ट जो फोर्थ इंपॉर्टेंट कंडीशन है that is short covering. अब शॉर्ट कवरिंग क्या होता है? शॉर्ट कवरिंग जनरली मैं आपको बोलता हूँ, मैं जनरली ट्रेड्स इसी जगह पे देखने की कोशिश करता हूँ जहां पे शॉर्ट कवरिंग हो रही हो और यहाँ पे एक अच्छी रैली मिलती है। आपने बहुत बार सुना होगा, न्यूज चैनल पे सुना होगा short covering rally, short covering rally. तो ये होता क्या है, जब भी कोई ऐसा प्राइस होता है, एक पेन प्राइस होता है जहां पे मार्केट में जनरली लोग शॉर्ट बिल्ड करते हैं, मतलब कोई रेजिस्टेंस एरिया हो गया, कोई सप्लाई जोन हो गया, वहां पे लोग शॉर्ट क्रिएट करते हैं और वहां से प्राइस ऊपर जाने लगता है। तो जो भी लोग शॉर्ट्स क्रिएट करके बैठे होते हैं वो अपने शॉर्ट्स को कवर करते हैं और नए लोग चाहते होंगे उसमें एंटर करना, तो शायद लॉन्ग्स बिल्ड भी कर सकते हैं। तो वहां पे एक मूवमेंट बहुत शार्प आता है प्राइस में, शॉर्ट कवरिंग, क्योंकि शॉर्ट कवरिंग रैली हो जाती है और उसके बाद अगर लॉन्ग्स बिल्डअप हो जाए तो उसकी तो वो रैली और कंटिन्यूड हो जाती है। तो शॉर्ट कवरिंग हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो अगर किसी स्टॉक का प्राइस इंक्रीज कर रहा है और किसी सर्टेन लेवल से ऊपर चला गया और ओ आई डिक्रीज कर रहा है वहां पे, तो मतलब वहां पे शॉर्ट कवरिंग हो गया, क्योंकि जो भी लोग शॉर्ट्स क्रिएट करके बैठेंगे वो उनको कवर कर रहे होंगे, तो वहां पे ओ आई डिक्रीज होता हुआ आपको दिखेगा और प्राइस ऊपर जाता हुआ दिखेगा। तो this is called short covering. तो ये चार इंपॉर्टेंट कंडीशन है जब भी आप स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हो। तो long built up, short built up, long unwinding, short covering. Long built up कैसे दिखेगा? जब भी ओ आई इंक्रीज कर रहा है और प्राइस इंक्रीज कर रहा है तो long built up. Short built up कैसे दिखेगा? प्राइस डिक्रीज कर रहा है लेकिन ओ आई इंक्रीज कर रहा है। लॉन्ग अनवाइंडिंग कैसे दिखेंगी? जब आपको प्राइस डिक्रीज करता हुआ दिख रहा है और ओ आई भी डिक्रीज करता हुआ दिख रहा है। और शॉर्ट कवरिंग कैसे दिखेगी? जब प्राइस ऊपर जा रहा होगा, ओ आई डिक्रीज कर रहा होगा, तो वहां पे शॉर्ट कवरिंग होगी। तो भाई मैंने आपको इस वीडियो में Open Interest, volume, जो बहुत डिफिकल्ट टर्म लोगों को नहीं समझ में आते, लगती बहुत सिमिलर है लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस है इनके अंदर, ये चीज समझा दी। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फ्यूचर्स में कंडीशंस होती है वो भी मैंने आपको सिखा दी। ये वर्ड्स जो है आप बहुत बार इनके अक्रॉस आओगे लेकिन आपको ये शायद समझ में नहीं आएंगे। ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको क्लियर करके बताया कि ये चारों चीजें होती क्या है और इन चीजों को देख के आप अपने ट्रेड्स को प्लान कर सकते हो। देखो इसमें क्या होता है, इससे आपको ये समझ में आना चाहिए कि कहाँ पे आपको स्टॉप लॉस एक्सेप्ट करना है, कहाँ पे अपने ट्रेड को होल्ड करके रखना है। कभी कभी होता है कि मार्केट में आपने कहीं लॉन्ग बिल्टअप किया और मार्केट में नॉर्मल किसी प्राइस में नॉर्मल मार्केट मूव कर रहा है, जब तक लॉन्ग अनवाइंडिंग ना दिखे आपको या लॉन्ग अनवाइंडिंग या शॉर्ट बिल्टअप ना दिखे, तब तक आपको वहां पे होल्ड करके रखना है उसको स्टॉप लॉस के साथ। अगर आपका स्टॉप लॉस कट रहा है और उस टाइम पे आपको दिख रहा है यार लॉन्ग अनवाइंडिंग भी हो रही है या शॉर्ट बिल्टअप भी हो रहा है साथ में, तो वहां पे आपको एग्जिट कर जाना है, क्योंकि आप गलत पोजीशन में बैठ गए थे, तो आपको यहाँ पे एग्जिट होना है, because market में प्राइस और नीचे जाएगा तो लॉसेस बहुत बढ़ सकते हैं। सिमिलरली अगर आपने मार्केट में कभी शॉर्ट क्रिएट किया है और उस टाइम पे मार्केट उसी प्राइस पे चल रहा है और कहीं पे भी आपको शॉर्ट कवरिंग या लॉन्ग बिल्टअप नहीं दिख रहा, तो आप उसको होल्ड करके रखोगे। बट आपको कहीं भी आपने स्टॉप लॉस के प्राइस से ऊपर जाता हुआ दिख रहा है स्टॉक और उस टाइम पे आपको शॉर्ट कवरिंग भी दिख रही है और लॉन्ग बिल्टअप या कहीं पे भी दिख रहा है, तो आपको वहां पे एग्जिट कर जाना है, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। अदरवाइज आप उस पोजीशन में फंस सकते हो। तो जो लोग फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करते हैं और उनको अपना स्टॉप लॉस एक्सेप्ट नहीं करना आता, तो भाई इन कंडीशंस को चेक रखोगे तो आप अपने स्टॉप लॉसेस को एक्सेप्ट कर पाओगे कि भाई कब मुझे एक्चुअल में स्टॉप लॉस ले लेना चाहिए और कब मुझे एक्चुअल में होल्ड करके रखना चाहिए। अगर स्टॉप लॉस को टच करके भी प्राइस वहीं आसपास घूम रहा है तो कब मुझे होल्ड करके रखना चाहिए और कब मुझे स्टॉप लॉस ले लेना चाहिए। ये चारों कंडीशन आपकी बहुत हेल्प करेंगी। तो भाई इतना नॉलेज, इतना ज्ञान दे रहा हूं मैं आपको स्टॉक मार्केट पे, मतलब लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके भी लोगों को ये नॉलेज नहीं पर मिल पाती। मैंने भी भाई लाखों रुपए खर्च किए स्टॉक मार्केट कोर्सेज पे, उससे फिर भी नहीं समझ में आई, तब भी अपने आप जाके समझनी पड़ी। तो मैं तो आपको भाई फ्री में सिखा रहा हूँ, तो भाई क्यों लाइक नहीं कर रहे यार वीडियो को, क्यों शेयर नहीं कर रहे अपने फ्रेंड्स के साथ, क्यों सब्सक्राइब नहीं कर रहे चैनल को, फटाफट कर दो like share subscribe, bell icon पर ऑल। तो फ्यूचर ऑप्शन की सीरीज आगे जाके बहुत इंटरेस्टिंग होती जाएगी। तो ये एपिसोड नाइनटीन हम यहीं एंड करते हैं। तो मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग।